जोब्सक्राइब दोस्तों हमारे यूट्व चैनल हिमाचल फॉरेवर में दोस्तों मैं लेक्षा आ हूँ आपके लिए जॉब्स की अप्डेट रहने वाली है यह जो हम हमारे रोजजकार पंजीगन आया है बहां पर दोस्तों यह भर्तियों का योजन करवाया जा रहा है और यह इतनी भी जॉब रहेंगी यह जो हिमाचल और हिमाचल के बाहर के कंपनिया उनमें इनको न्युक्तियां दी जाएंगी तो सब सबसे पहले हम यहां पर बात करेंगा जो हमारे पास हैं पहली एंटर्वि अप्लांसिज लिम्टिड और यह कंपनी जो है आपकी मोहली के कंपनी है और यह जो न्युक्तियां के दी जाएगी जो इसका प्लेस वर्किंग रहेगा वो रहेगा कुलू, सिमला, मंडी, रोडू, कांगड़ा, चंबा, चंडीगड और इसके लिए दोस्तों जो पकैंसी इसके लिए में दोनों लिजीबल है जो कोई इंट्रेस्टेट है जो की यह जौब करनाता है हिमाचल पर इसमें जो की नाम बताएंगा है कुलू, सिमला, मंडी, रोडू, कांगड़ा, चंडीगड में तो दोस्तों वो 21 जून को जो है तो है अगली अपडेट की दोस्तों जो हमारे पास अगली अपडेट है जो काला है आपकी अजो कमपनी है सिस इंडिया लिम्टेड प्लासपूर की जो कंपनी है ये स्क्यूर्टी गार्ड के पदो जो है एंटर्वियू का योजन करने जा रही है इसमें याजू केफं कॉलिभी केफं की हम बात करें तो 10 पास यहां पर रक्षी गई है हाइट यहां पे 1.5 cm बताए गई है बेड की चाहिए 56 kg आपका बेट होना चाहिए चले के 95 kg तक आपका बेट होना चाहिए एज लिम्ट की बात करें तो 21-37 बर्स के बीच में आपकी आयू होने चाहिए नेम और पोस्ट यहां पे मैं आपको बदा बिता हूं graduate trainee, officer, security guard, security supervisor के पद रहेंगे श्यादरी की यहां बात करें अगली और लास्ट अपडेट की दोस्तों बात करते हैं अगली और लास्ट अपडेट की दोस्तों जो हमारे पाफ लास्ट अपडेट है यह अपडेट निकाले हुए district employment exchange उन्ना से यहां पर दोस्तों कहा है कि LIC साखा उन्ना द्वारा इंसुरेंस एडवाईजर के बिन प अपर बताया है कि इंसरेंट एडवाईजर के पदोने तु शेक्षणी योग ता दसमी पास रक्षी गई है इसके अत्रिक जो आपकी एज है वो ठारा से पच्पन वर्स के बीच में होनी चाहिए और जो इसके लिए जो फीस है अपर रिक्सा फीस रक्षी गई है फाड़ और उसको जो जो जॉब सर्फ कर रहा है तो उसके लिए अच्छी अपर्टनिटी रहने बाली है और जो टेंथ पाफ है तो वो इस एंटर्विव में भाग ले फक्ता है और यह एंटर्विव आपकी फत्रह जून को इसका आयोजन किये जाएगा जो इसका स्ताम रहेगा ब बने रहे हिमा चल फोरेवर के बाद बगवान करें आपका दिन शूब रहे जय मतादी